तो बड़ी कबर आपको बता दे हैं दानी मुद्देपास सुप्रीम कोट का एक्शन देखने को मिला है सुप्रीम कोट चेस दस्तरी कमिटी बनाई है पूर्व नयाइधीश एम सप्रे कमिटी के जो अध्यक्ष है यानि कि सुप्रीम कोट के आपको बता दे कि सेवी को गडवड़ी की जांच का भी निर्देश दे दिया गया है। इसके साथ ही पूर्व न्याइधीश एम सप्रे कमिटी के जो अध्यक्ष है सेवी को गरबड़ी की जांच का निर्देश भी दे दिया गया है। नहीं थम रहा स्टंट बाजी का सिलसला आपको बता दे कार्ड में स्टंट बाजी का जो वीडियो है वो जबकर वारल हो रहा है। और एक बार फिर से इसी तरीके की जो तस्वीरे है वो वेट का नगर से देखने को मिल रही है। जहां पर स्टंट बाजी का जो सिलसला है वो थम नहीं रहा है। आप देखिए वो वीडियो भी सामने आ गया है। इस वीडियो को आप साफतोर पर देख सकते हैं कि चल्पी कार से किस तरीके से ये जो लोग है उतर रहे हैं एक कार के उपर बैठा हुआ है। अलाकि आपको बता दे कि इस स्टंट बाजी का जो ये वीडियो है इसको देखने के बाद पुलिस की पुरी तरीके से हरकत में आई है। और कारेवाई की बात यहां पर कही जा रही है। लेकिन इस तरीके का वीडियो सिर्फ ये एक ही नहीं है। ऐसे काई वीडियो सामने अक्सर देखने को मिलते हैं। अब ये गारी का इस वीडियो देखे। जहांकि इस तरीके से चलती कार से ये जक्ती बहार निकल जाता है। और इस जक्ति कार के ओपर बैठा हुआ है यानि कि जो नियम है ट्राफिक के उसको पुरी तरीके से ताक पर ये दोनों लोग रखते हुए नजर आ रहे हैं अलाकि वहाँ पर मौजूर इस जक्ति इस वीडियो को बना रहा है ये लोग इस वीडियो को वारफ सर देते हैं लेकिन अब इनके लिए ये मुसीबत का सबब बनता जा रहा है उसकी पुलिस इस वीडियो को देखने के बाद हरकत में आ गई है अब बेटकर नगर के टांडा खुटपाली शेट का इस पूरा मावला बताया जा रहा है अब कारवाई इन पर होगी उसकी पुलिस के तरफ साफतोर पर ये तहा गया है इन स्टेंट बादो को छोड़ा नहीं जाएगा बक्षा नहीं जाएगा इस पुलिस चार्ज कर रही है लेकिन साफतोर पर देखा जा रहा है इस वारल वीडियो में किस तरीके से चलतिकार से ये व्यक्ति अचानक से बाहर आ जाता है